दोस्तों QZ यानी कि क्वांटम का active powered USB hub four pod, ये जो USB hub है गाइस ये हम मंगवा चुके हैं और हम करेंगे गाइस इसका अनबॉक्सिंग एंड फास्ट रिव्यू और बताएंगे कि आपको ये कहाँ से लेना चाहिए जो आपको सस्ता पड़ेगा। वही इसके अलावा ये जो USB hub है ये किन लोगों को लेना चाहिए, किसके लिए ये सूटेबल होगा, पूरी ही जानकारी आज के इस वीडियो में है। तो गाइज़ हमारे इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। गाइज़ मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ, ये है फोर पोर्ट का 3.0 पावर्ड USB hub जो आपको अमेज़न प्राइम में तकरीबन अठारह सौ रुपये का दिखाई दे रहा है। इसकी गाइज़ खासियत यह है कि इस वाले USB hub में काफ़ी ज़बरदस्त रेटिंग आई है, करीब पाँच में से साढ़े चार आई है और सब ने पॉजिटिव ही गाइज़ इसे कहा है। लेकिन गाइज़ मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको ये यहाँ से नहीं खरीदना, इसको आपको कहाँ से ख़रीदना है, जहाँ से आपको तकरीबन सौ रुपये सस्ता पड़ सकता है। और मैंने भी वहीं से मंगाया है और वो है गाइज़ QZ यानी कि क्वांटम के Quantum Zero के ऑफिशियल वेबसाइट से। आपको दिखाई दे रहा होगा गाइज़ ये वही चीज़ है, आप यहाँ से उसके मॉडल नंबर को भी आप वेरीफाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिल रहा है सत्रह सौ दस रुपये का और गाइज़ यहाँ पे अमेज़न में आपको ये मिल रहा है एक हज़ार सात सौ निन्यानवे का, पूरा नब्बे रुपये का फ़र्क है। और सबसे बड़ी बात गाइज़ वो जो वेबसाइट है आपको एक दिन में ही डिलीवर कर देता है। मेरा भी गाइज़ मैंने कल ऑर्डर किया और आज आ गया। अगर आप सिटी में रहते हैं तो आपको एक दिन में मिल जाएगा, बाकी जो गांव वगैरह है वहाँ पे गाइज़ ये दो से तीन दिन लेते हैं। तो कुल मिला के वेबसाइट से आप ले सकते हो तो आपको सस्ता पड़ेगा। खैर गाइज़ मुद्दे पे आते हैं। हमारा जो सामान है, जो हमारा ये हब है, आ चुका है, सुबह ही आया है। किसका करेंगे गाइज़ जल्दी से रिव्यू, फास्ट रिएक्शन देंगे और आपको टेस्ट भी कराएंगे। पूरी ही जानकारी आज के इस वीडियो में है, तो गाइज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। करते हैं अपने इस रिव्यू को शुरू। तो गाइज़ ये हमारा ब्लू डार्ट के थ्रू आया है, इसका गाइज़ करेंगे अनबॉक्सिंग। वैसे गाइज़ मैंने आज सुबह ही इसका अनबॉक्सिंग कर दिया है पूरी तरीके से, तो कोई बात नहीं। ये है गाइज़ हमारा QZ का डब्बा, इसके अंदर है USB hub. इसको खोलेंगे। वैसे हमने गाइज़ इसका जो सील है उसको भी ऑलरेडी ब्लॉक कर दिया है, तो कोई बात नहीं। इसको करते हैं गाइज़ यहाँ से ओपन और ये है हमारा, एक सेकेंड, मास्टरपीस QZ का USB hub. देखेंगे गाइज़ कि इसके अंदर बॉक्स में क्या क्या है। तो गाइज़ इसमें आपको एक USB cable मिलता है जो हम पोर्ट में लगाएंगे, USB hub में लगाएंगे। बाकी इसके अलावा गाइज़ आपको एक पावर अडेप्टर भी मिलता है, जिसकी जो गाइज़ क्वालिटी है, जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़बरदस्त है।
और काफ़ी गाइस लॉन्ग भी है, तो आप इसको आराम से लगा सकते हैं। और बाकी गाइस एक यहाँ पे गाइड मिलता है, यूज़र मैनुअल मिलता है, जिसको आप पढ़ के इसको आराम से चलाना सीख सकते हैं। बाकी हम तो हैं ही आपको बताने के लिए। तो इसको करते हैं गाइस साइड में, और अब आपको इसका ट्यूटोरियल दिखाना चाहता हूँ कि गाइस आप इसको कैसे यूज़ करोगे, और हार्ड डिस्क लगा के भी दिखाऊंगा। अगर आप इस यूएसबी को हार्ड डिस्क स्पेशली ले रहे हो कि हार्ड डिस्क चल जाए, क्योंकि हमारे गाइस लैपटॉप में या फिर पीसी में इतने पोर्ट नहीं होते कि हम एक्सटर्नल कुछ यहाँ पे डिवाइस लगा सकें। स्पेशली गाइस ये पावर सप्लाई के साथ गाइस आपको मिलता है, तो यहाँ पे आप दो से तीन हार्ड डिस्क आराम से लगा सकते हो। तो करेंगे गाइस इसे कनेक्ट और दिखाएंगे आपको कि ये कैसा करता है काम। तो गाइस पावर अडेप्टर को हम पिन में डालते हैं। वहीं इसके अलावा आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा ये यूएसबी केबल, तो इसको भी गाइस हम यहाँ पे लगा देते हैं। तो इस प्रकार से गाइस ये हमारा हो जाएगा। अब सीधे तौर पे गाइस हम लगाएंगे इसको, मतलब देंगे इसमें गाइस पावर, आपको दिखाता हूँ मैं। तो गाइस हमारा यहाँ पावर सप्लाई लग चुका है। अब हम सीधा ही इसे गाइस लैपटॉप में कनेक्ट करेंगे। एक सेकंड, ये हमारा गाइस ये जो यूएसबी है इसको लैपटॉप में कनेक्ट करते हैं। अब गाइस हमारा जो खेल है असली शुरू होता है। तो गाइज़ यहाँ पे अब हम करते हैं टेस्ट कि इसमें आप क्या क्या लगा सकते हो। सबसे पहले गाइज़ मैं आपको अपना जो कीबोर्ड है उसको लगा के दिखाता हूँ कि कैसे काम करता है। गाइज़ यहाँ पे एक सेकेंड, ये गाइज़ हमारा कीबोर्ड चालू हो चुका है, आपको दिखाई दे रहा होगा कीबोर्ड गाइज़ सक्सेसफुली चालू है। अब इसके बाद गाइज़ माइक सॉरी माउस आपको मैं लगा के दिखाता हूँ कि माउस कैसा काम कर रहा है। तो यहाँ पे गाइज़ हमने माउस भी लगा दिया है और हमारा जो माउस है गाइज़ वो भी काम कर रहा है। एक सेकंड, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा माउस भी लग चुका है। इसके अलावा दोस्तों हमारे पास कुछ सरप्राइज़ है, जैसे कि दिखाई दे रहा होगा आपको, ये आपको दिखाई दे रहा होगा गाइज़ ये जो दो हार्ड डिस्क हैं दोनों ही फाइव फाइव टेराबाइट के हैं, दोनों पाँच टेराबाइट के हैं गाइज़। ये जो हमारे नॉर्मल वाले यूएसबी होते हैं 3.0 बिना पावर सप्लाई वाले, उसमें काम नहीं करता, बिल्कुल ही बेकार है ये, लेकिन नॉर्मल यूज़ के लिए ये भी ठीक है। तो गाइज़ पहले हम एक हार्ड डिस्क को लगा के देखेंगे कि क्या काम कर रहा है या फिर नहीं, फिर दूसरे हार्ड डिस्क को लगाएंगे। तो गाइज़ यहाँ पे मैं फर्स्ट हार्ड डिस्क को इसमें इंस्टॉल करता हूँ। तो गाइज़ ये हमने यहाँ पे लगा दिया है। अगर आप कोई भी डिवाइस इसमें डालोगे तो यहाँ पे साइड में से आपको दिखाई देगा लाइट जल गया है, तो वो जो पॉट है वो काम कर रहा है। तो गाइज़ पहला हार्ड डिस्क लग चुका है और ऑलरेडी गाइज़ हमारे यहाँ पे जो हार्ड डिस्क है पाँच टेराबाइट का, मैं आपको दिखाऊंगा कि पाँच टेराबाइट है, ये दिखाई देगा माई पासपोर्ट फाइव टेराबाइट का गाइज ये आ चुका है, यानी कि इसने सपोर्ट गाइज कर लिया है। तो अगर आप कोई ऐसा यूएसबी हब ढूंढ रहे हो जिसमें मतलब बहुत बड़े बड़े पावर सप्लाई के डिवाइस आप लगाना चाहते हो, like hard disk, like external DVD writer, तो गाइज़ ये बेहतरीन है, ज़बरदस्त है, लाजवाब है। एक बार गाइज़ हम एक और हार्ड ड्राइव को लगा के देखेंगे क्या काम कर रहा है या फिर फट गई इसकी। तो यहाँ पे सीधे तौर पे गाइज़ हम इसको लगाएंगे और एक सेकेंड, यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि वो आएगा या नहीं। और गाइज यहाँ पे लाइट जल चुका है, देखते हैं कि भाई आता है या नहीं। ये गाइज इस यूएसबी हब का हो रहा है टेस्ट। तो गाइज यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा यह हमारा दूसरा भी 4.5 जी टी बी का, माफ़ करना, आ चुका है। तो गाइज ये अगर आप इस प्रकार के यूजेस के लिए लेना चाहते हो, हार्ड ड्राइव लगाने के लिए, किसी बड़े डिवाइस को लगाने के लिए, तो ये बेहतरीन है, ज़बरदस्त है, तो इसको आप ले सकते हैं। बहुत बढ़िया गाइज ये डिवाइस है। बाकी आपको हमारा रिव्यू कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और मुझे इस हार्ड ड्राइव की बहुत ज़रूरत थी, सॉरी यूएसबी हब की बहुत ज़रूरत थी, क्योंकि मेरा काम कुछ ऐसा ही है। अगर आप एडिटिंग गेमिंग करते हो तो उसके लिए भी ये बहुत बढ़िया है। बाकी गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।